जहीं दोस्तों आज 15 अगस्त है और अगर मैं पिछले साल की बात करूँ तो हम लोग 15 अगस्त की कुछियां बिल्कुल भी नहीं मना पाए थे उसकी एक बड़ी वज़े ये थी कि कोबिड किस तरह से पूरे देश में फैला हुआ था लोग तरही तरही थे अगर मैं बात तो ऐसे में बहुत सारी संस्थाओं ने लोगों को मदद पहुचाई उनमें से एक है मेकिंग दा डिफरेंस इनका नाम है दीपक विसकर्मा जी या अध्यक्च है मेकिंग दा डिफरेंस ने हर उस सेक्टर को चुआ इनको जहां भी लगा कि उनके मदद की जरूरत है उन्ह इनका होसला बढ़ाने के लिए डॉक्टर योगेश दुबेजी यहां पर आये हुए हैं सर क्या कहेंगे ऐसी संस्थाओं के बारे में मैंने देखा है कि इन्होंने हर तरह के ऐसा कोई सेक्टर नहीं है जो चूटा हुआ है इनको लगता है कि ऑक्सिजन की जरूरत है तो ऑ बहुत शांदार और जबरदस्त काम मेकिंग डिफरेंस यहां पर 2014 से करताया है विश्करमा जी के नेतरित में यह एक बड़ा काम है और इसमें इनकी जो पूरी टीम है जिस तरीके से उस वंचित वर्ब तक पहुँचने की कोशिश कर रही है विशिश करके मैं उल्ले करना चाहूंगा कि कुरोना काल में जब लोगों के पास में माइगरंट वर्कर्स के पास में खाने की तकलीफ थी जब लोगों के पास में कोई आये के साधन नहीं थे उस समय उस गरीब व्यक्ति तक पहुँचकर उस बिमार व्यक्ति तक पहुँचकर उसको सारी सुविधाय द लिबर्ज हों चाहे एडुकेशन की फील्ड में रहे हों एक नौजवानों की पूरी एक काडर बनाकर लोगों तक पहुंचने की कोशिश की है उसके लिए मैं उनको बहुत बधाई देना चाहूंगा एक बात और जोड़ना चाहूंगा कि जब 2014 में इनोंने शुरुआत की थ आज पूरे देश में इनका नेटवर्क बन रहा है वो इसलिए बन रहा है क्योंकि हमारे इस देश में अगर पूजा अगर किसी चीज की हुई है तो त्याग की हुई है तो इन्होंने जो त्याग करके जो संघर्ष करके अपना स्थान और अपने संस्था का स्थान बनाया उसके लिए मैं इनको रिदे से बहुत पुशारी शुप कामना और बधाई देना चाहूँगा। तक जरूर पहुँचेगा। तक जरूर पहुचेगा। तक जरूर पहुचेगा। तक जरूर पहुचेगा। और हम लोग जुडेंगे और डेफिनेटली आपके इस प्रैत्न में हमारा भी सयोग होगा। तक जरूर पहुचेगा। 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 मल्टीफैसेटेड में कहुचेगा। अलग-अलग तरह से वह help कर रहे हैं, तो I think keep up the good work. THANK YOU SO MUCH इन्होंने वृटसौट में बहुत अच्छी बात की। ऐत लास्ट मैं दीपक विस्वकरमा जी से यह पूछना चाहूँगा कि आप जब भी कोई प्रोग्राम करते हैं तो योगेश दुवे जी को डॉक्टर योगेश दुवे जी को मैं हमेशा देखता हूँ कि वो अपना वक्त निकाल करके आते हैं उनके साथ कई महमान और आते हैं क्या कहेंगे इस तरह का जो हौसला वड़ाते हैं सर यह जो हम कारेक कर रहे हैं वो कारेक की जो प्रेड़ना मिलती है वो ऐसे ही लोगों की वज़े से है आज दुवे भाया ने जो सपोर्ट किया है नितिन जी ने जो आके हमें एक होसला अपजाई किया है जिसकी वज़े से हम आगे बलेंगे और संदीप जी का मैं तैदिल से आज मेकिंग दे डिफरेंस को जिस उचाई पे दिपक विस्व कर्मा जी ने ले करके गए हैं और जिस तरह से मेकिंग दे डिफरेंस काम कर रही है ऐसे फादर क्या कहेंगे क्या महसूस करता हूं और इसका ये काम करने की प्रेड़ा मिलती है ऐसे हमारे भिशिष्ट अथि आते हैं होफला आप जाई करते हैं उन लोगों से प्रेड़ा मिलती है और देख करके खुसी होती है मैं भी बहुत गर्वानित ममसुच करता हूं कि चलिए हम लोग आफे जगह पे और हमारा जो पूरा एम्टीडी का फैमली है हम लोग वालेंटियर कम फैमली जादा मानते है और इन ही लोगों के वज़े से हम लोग इतना आगे आए हैं इसमें हमारे वालेंटियर और हमारे योगदान देने वाले जो दानभीर बोल सकते हैं और हाफला आप जाई करने के लिए डाक्टर साब है और नितिन सर है और ऐसे लोगों के वज़े से हम लोगों को काम करते हुए खाना नहीं पीना नहीं और एक मजदूर के जैसा मेकिंग दा डिफरेंस के जो टीम है जो वोलिंटर है वो काम करते हैं अभी अभी मैंने चिपलुन में देखा है बाल पीड़तों को जो मदद करते हुए आप सोच नहीं सकते कि यह लोग किस तरह से गाउंड रखते हैं और यह जितने भी लोग जुड़े हुए हैं दिल से दुड़े हुए हैं जबी ऐसे जो अतिती हैं जो कहीं भी रहते हैं अगर मेकिंग दा डिफरेंस का कोई प्रोग्राम होता है तो उसमें अपना वक्त निकाल करके उनका होसला बढ़ाने के लिए जरूर आते हैं तैंक्यू सो मच